हमने स्टार्ट किया था C S S C S S में हमारा ये लेक्चर थ्री है। इसमें हम सेलेक्टर्स पढ़ रहे हैं तो मैंने जो लास्ट वाला वीडियो था उसमें बताया था एलिमेंट selector और इसमें हम पढ़ेंगे Id selector ठीक है? तो एक बार मैं सेलेक्टर्स बता देती हूँ, जिससे आपको आइडिया हो जाए। आ, तो एक और चीज़ उससे इम्पोर्टेंट कि हम जो भी CSS का वर्क कर रहे हैं वो इंटरनल CSS के थ्रू कर रहे हैं मतलब एच की फ़ाइल के अंदर ही हम CSS की फ़ाइल को इंक्लूड कर रहे हैं। अब आप देख सकते हो सेलेक्टर्स जैसे मैंने कल बताया था सेलेक्टर्स क्या है? आपने कोई भी नाम लिया है जैसे एच वन ये क्या था? एच वन पहले से होता है हेडिंग इसलिए क्या बोलते हैं? एलिमेंट selector उसके नेक्स्ट है कलर ये प्रॉपर्टी होती है और फिर उसकी वैल्यू यानी कि जैसे कलर येलो तो येलो क्या हो गई? वैल्यू फॉन्ट साइज़ भी क्या हो गया? प्रॉपर्टी और इलेवन पी एक्स क्या हो गया? उसकी वैल्यू ठीक है? तो सेलेक्टर्स मल्टीपल टाइप्स के होते हैं, जो पहले से एच के टैग होते हैं, उनको बोलते हैं एलिमेंट selector जो हमने लास्ट वीडियो में कवर किया था। अब एच टी selector से क्या होता है? आप जितनी बार, जैसे मैं एक एग्जांपल आपको अगर प्रोग्राम दिखाऊँ एलिमेंट selector वाला तो आप देख सकते हो, जैसे ये CSS आ रहा है। बेसिकली इसके साथ क्या है, अगर मैं एलिमेंट selector की बात करूँ, तब आप तभी आपको डिफरेंस समझ में आएगा एलिमेंट और Id selector में। एलिमेंट selector में क्या था, मैं एच वन जितनी बार भी यूज़ करूँगी, उतनी बार उसका कलर ऑरेंज आएगा। जैसे मैंने एच वन लिखा, अब अगर मैं इसका आउटपुट दिखाऊँ आपको तो उतनी बार उसका कलर ऑरेंज मतलब सेम कलर आएगा, ऑरेंज येलो जो भी हमने लिया है। तो बेसिकली एलिमेंट selector के साथ ये डिसएडवांटेज है कि अगर मैंने एक बार अप्लाई कर दिया एक हेडिंग पे तो वो हेडिंग अगर हंड्रेड टाइम्स भी यूज़ होगी तो सब पे सेम फॉर्मेटिंग अप्लाई होगी। तो कहीं पे तो ये बात ठीक है, कहीं पे हमें सेम करना ही होता है। बट जहाँ हमें अलग कुछ करना हो तो फिर हम कौन सा selector यूज़ करेंगे, वहाँ हम यूज़ करेंगे Id selector. तो वो मैं आपको बता देती हूँ Id selectors हम कैसे यूज़ करते हैं। Id selector के साथ बाउंडेशन नहीं है कि वो सारे ही चीज़ों पे अप्लाई हो। तो सबसे पहले आपको ये समझना है कैसे हम इसको अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले आपको एच का बेसिक सिंटैक्स लिखना है, जिसमें एच स्टार्ट करना है एच क्लोज करना है। फिर again head start head close, next body start body close. आप देख सकते हो मुझे सबसे पहले CSS कैसे अप्लाई करना है, तो उसके लिए मैंने आपको बताया हुआ है ऑलरेडी। मैं यहाँ पे लिखूंगी style start, after that style close, then उसके बाद हम क्या करेंगे, स्टाइल देने के बाद आप एक सिंबल यूज़ करोगे हैश, इसी को Id selector बोलते हैं। मैं उसमें एक नाम यूज़ कर रही हूँ पैरा, पैराग्राफ के लिए। आप कोई भी नाम यूज़ कर सकते हो, ये आपकी मर्जी है, ये कोई प्री डिफाइंड नहीं है। एलिमेंट selector में क्या था, हमें वही एलिमेंट यूज़ करने थे, बट Id selector के साथ ऐसा कुछ भी नहीं है। इसमें मैंने दिया टेक्स्ट अलाइन सेंटर।
उसके अलावा फिर मैंने दिया कलर, और कलर मैंने दिया ब्लू। सेव कर रही हूँ मैं इसे किस नाम से, एक सेकेंड, मैं पहले अपने एच टी एम एल फोल्डर के अंदर जा रही हूँ। CSS नाम से बनाया हुआ मैंने, नाम मैं रख देती हूँ I D selector dot H T M L. ये बात आपको ध्यान रखनी है, आप इंटरनल CSS अप्लाई कर रहे हो। इंटरनल CSS के लिए क्या होता है, नाम आप कुछ भी दो, फाइल एच टी एम एल ही होती है, ऑल फाइल्स करना है, ये इसके इंटरनली अप्लाई हो रही है। Text align centre colour blue. अब मैं यहाँ पे कोई पैराग्राफ लिखूंगी तभी तो मुझे पता चलेगा कि वो अप्लाई हो गया। तो पी लिखा मैंने, अब पी के साथ मुझे वो आईडी लगानी होगी। आईडी क्या है मेरी, पैरा, पैरा ही है ना खाली, हाँ। फिर मैं लिख दूंगी I am first paragraph, और मैं इस पी को क्लोज कर दूंगी। अब मैं उसको रन कराऊंगी तो देखो ये मिडिल में आ रहा है, मतलब सेंटर में आ रहा है। बेसिकली टेक्स्ट अलाइन मैंने क्या दिया है, सेंटर, और कलर क्या दिया है इसका, ब्लू। अब इसको थोड़ा सा ध्यान से समझो कैसे लगाना है हमें Id selector. सबसे पहले आपको स्टाइल स्टार्ट करना है, स्टाइल क्लोज करना है, तो ये आपको पता होना चाहिए। इंटरनल CSS में हम ऐसे ही करते हैं, तो अभी आप इतना ही समझिए। फिर आईडी के लिए आप हैश लिखोगे, हैश के बाद आप कोई भी एक नाम दे दोगे। मैंने नाम ऐसा दिया है जिससे कि आपको समझ आए पैराग्राफ के लिए बनाया गया है। मैं इसमें A B C X Y Z कोई भी नेम दे सकती हूँ, तो मैंने पैरा दिया, उसके अंदर मैंने दिया टेक्स्ट अलाइन। टेक्स्ट अलाइन का मतलब जो टेक्स्ट आए वो कहाँ पे आए, सेंटर में आए, और कलर क्या है, ब्लू, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे एलिमेंट selector यूज़ करती, मतलब पी यूज़ करती, तो क्या होता है, ये सारे पैराग्राफ पे अप्लाई हो जाता। लेकिन तो अगर मुझे सारे ही पैराग्राफ पे अप्लाई करना है तो फिर मुझे Id selector use करने की ज़रूरत नहीं है, फिर मैं कौन सा यूज़ कर लूँगी, एलिमेंट। लेकिन मुझे ये फॉर्मेटिंग अप्लाई तो करनी है बट सारे पैराग्राफ पे नहीं करनी। तो जब मुझे सब पे नहीं करनी तो फिर मैं कौन सा selector यूज़ करूँगी, Id selector. अब आप देख सकते हो मैंने दूसरा पैराग्राफ लिखा है, यहाँ पर लिखा मैंने I am second paragraph. अब आप देख सकते हो ये कैसे आ रहा है, ब्लैक कलर से, और अलाइन भी क्या है इसका, लेफ्ट। इसका कलर क्यों नहीं चेंज हुआ, क्यों, क्योंकि इस पे मैंने Id selector अप्लाई नहीं किया। तो आईडी इस वाले पे अप्लाई हुआ, ये आ रहा है फर्स्ट पैराग्राफ, कलर भी ब्लू हो गया और सेंटर में भी आ गया। और दूसरा वाला क्या है, हमारा जो कलर है वो भी ब्लैक रहेगा क्योंकि बाय डिफॉल्ट ब्लैक ही होता है, और लेफ्ट साइड भी आ रहा है। तो बेसिकली क्या है, आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखना है स्टाइल, उसके अंदर हैश पैरा, फिर आपने दे दिया टेक्स्ट अलाइन सेंटर और कलर ब्लू। तो आप पैरा के अंदर ये चीज़ें दे दोगे जो भी आपको देनी है, कोई ज़रूरी नहीं है एक चीज़ दो, दो दो, वो आपकी चॉइस है। तो मैंने टेक्स्ट अलाइन और कलर दिया है। अब इंपॉर्टेंट क्या है इसमें, जहाँ पर ये आइडिया फैच करोगे, मतलब ये लाइन लिखोगे कि पी आई डी और उस आईडी को यूज़ करोगे, उस पैराग्राफ पे तो ये अप्लाई होगा, जिस पे आप अप्लाई नहीं करोगे उस पे अप्लाई नहीं होगा। अब सपोज मैं एक और पैराग्राफ लिख देती हूँ, इक्वल्स टू पैरा, और यहाँ लिखा मैंने I am third paragraph. अब आपको यहाँ से क्लियर हो जाएगा। देखो थर्ड वाले पे भी अप्लाई हो गया, सिर्फ सेकंड पे नहीं हुआ। तो सेकंड पे क्यों नहीं हुआ, क्योंकि हमने सेकंड वाले पे उसको अप्लाई नहीं कराया, सेकंड वाले पे हमने आईडी को यूज़ नहीं किया, इसलिए सेकंड वाले पे। तो इस तरीके से ये हो गया हमारा आईडी पे, Id selector. तो हमने अब दो selector पढ़ ली, एलिमेंट selector, Id selector. बाकी के हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे आगे का selector.